और तीन श्लोकों में भगवान श्री कृष्ण ने माता पिता की सेवा की महिमा बताई। श्रीमद् भागवत दसवां स्कंद अध्याय नंबर पैंतालीस और श्लोक नंबर है छः, सात और आठ, तीन श्लोक में बात कही। फिर आगे भगवान क्या कहते हैं कि मातरम पितरम वृद्धम भार्यां साधिं सुतं शिशुं गुरुं विप्रं प्रपन्नं च कल्पो बिभ्रन् वसन् व्रत। इसमें लिखा है मातरम पितरम वृद्धम, माता पिता घर में वृद्ध यानी दादा दादी, माऊ गृहस्थी है और उसके घर में माता पिता भूख से त्रसित है, दादा दादी यानी अम्मा बाबा वो परेशान है, हारी दुखारी बीमारी है, वो बहुत भारी कष्ट में है। भार्याम जो पत्नी को ठोकता पीटता है, उसको मारता है, उसको अपमानित करता है। मैं निवेदन करना चाहूंगा कि घरवालियां नौकरानी नहीं होती। बहुत लोगों को इतनी गलत आदत होती है, वो लाठी उठा करके ठुकाई पिटाई करते हैं, ये जघन्य अपराध है। इतना अपराध है। अब मैंने तो ग्रंथ पढ़े हैं, तो इसमें जब ये सब सुना जाता है तो कहा लगता है कि समाज को हो क्या गया है। किसी ने आपके घर में अपनी बेटी दी है तुम्हारे कुनबे को बढ़ाने के लिए, उस बा, उस बाप के ऊपर क्या बीतती होगी जिसको यह पता होता होगा कि मेरी बहू के सास ससुर के, मेरी बेटी के सास ससुर के सामने वो सास ससुर अपनी बहू को पिटते हुए देखते हैं। बाणों की सैया पर पिता में भीष्म का गिरना द्रौपदी के अपमान को देखने का ही परिणाम था। एक कोई श्रीमान हमें मिले, मेरा बेटा बड़ा आज्ञाकारी है। हमने कहा प्रमाण, हमारे लिए अपनी बहू को पटक पटक करके ठोकता है, पीटता है। ये दुर्भाग्य है, यह कभी भी नहीं होना चाहिए। घर में नारी के ऊपर हाथ उठाओगे, घर की भाग्य लक्ष्मी किनारा कर जाएगी। मेरी बहनें माताएं बड़ी प्रसन्न हो रही हैं, आप प्रसन्न हो इसलिए तो बोल रहा हूं, लेकिन आप भी सुन लीजिए ये बात। कितना भी नुकसान हो जाए, कुछ हो जाए, नारी पर हाथ उठाना ये बदमाशों का काम है, सज्जनों का काम नहीं है। उसको मारिए पीटिए मत, नुकसान हो गया है समझा दीजिए। समझाने से तो भैंस मान जाती है, ये तो माँ है, ये तो बहन है। पशु मान जाते हैं, सीधे हो जाते हैं वो।
भूल करके भी ये गलती ना करें। लिखाएं मातरम पितरम वृद्धम। बच्चों की वजह से माता पिता आत्महत्या कर ले, घर का कोई बूढ़ा आत्महत्या कर ले, घर के बच्चे आत्महत्या कर ले, घर की स्त्री आत्महत्या कर ले, समझ लेना कि इस धरती पर उससे बड़ा अपराधी कौन दूसरा हो सकता है। मनुष्य बन गए, सिर्फ यही जिंदगी नहीं है, मनुष्यता को जी लिया जाए, यह जीवन है। मातरम पितरम वृद्धम भार्यां साधिं सुतं शिशुं गुरुं विप्रं प्रपन्नं च कल्पो बिभ्रन बसन व्रतः। इस श्लोक में लिखा हुआ है कि जिसके घर में माता पिता, जिसके घर में वृद्ध, जिसके घर में पत्नी, जिसके घर में बच्चे, ये दुखी हैं। जिसकी देहली पर कभी गुरु का आदर मान सम्मान नहीं हुआ, जिसके आंगन में बैठकर अतिथि ने कभी भोजन नहीं किया, जिसके दरवाजे से आया हुआ आगंतुक प्यासा चला गया, उसे पानी भी नहीं पिलाया, भगवान सुखदेव कहते हैं विवरण बसन मृता, वह व्यक्ति जिंदे जी मरे मुर्दे के समान है। और परीक्षित सुनिए, मुर्दे का मतलब है कि मुर्दे को छू करके तत्काल स्नान करना पड़ता है। मुर्दे को छू लिया जाए, मरे हुए को छू लिया जाए तो नहाया जाता है। तो इसमें वर्णन है कि जो माता पिता का द्रोही है, गुरुजनों का द्रोही है, जिसने बच्चों को मारा है, गर्भ में संतान को मारा, पत्नी को मारा, माता पिता का अपमान किया, तो सुखदेव भगवान कहते हैं कि सूतक पातक में आदमी नहा के।